आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Guys question में सी जो है बोला है कि लेट सी जो है एक CIRCLE है जिसका सेंटर वन वन है, radius वन है। अब टी एक CIRCLE है, इसका सेंटर जीरो कॉमा वाई है और पास करता है origin से और टच करता है सी CIRCLE को externally. तो radius ऑफ टी जो है वो हमारा क्या होगा, इसको अपन डायग्राम से समझ लेते हैं। तो हमारा डायग्राम कुछ ऐसा बन रहा होगा, ये मान लो कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है। सो ये हमारा कौन सा एक्सिस है, एक्स एक्सिस, और ये हमारा है वाई एक्सिस। अब जो फर्स्ट CIRCLE है उसका सेंटर वन कॉमा वन है और radius भी वन है, तो अपन CIRCLE यहाँ पे ड्रॉ करें तो वो CIRCLE हमारा कुछ ऐसा हो रहा होगा जो एक्स और वाई दोनों को टच कर रहा होगा, क्योंकि हमारा सेंटर क्या है, वन है, वन कॉमा वन है, ठीक है। सेंटर हमारा वन कॉमा वन है और radius वन यूनिट है, इसलिए ये, ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, ये भी वन यूनिट होगा और ये भी वन यूनिट होगा। सो ये पॉइंट हमारा क्या आ गया, वन कॉमा जीरो, और ये जो है वो हमारा क्या आ गया, जीरो कॉमा वन। अब एक CIRCLE है जिसका, अ, सेंटर जो है वो हमें क्या बोल रहा है, जीरो कॉमा वाई है और origin से पास कर रहा है। तो जो CIRCLE पॉसिबल है और इसको टच भी कर रहा है externally, जो CIRCLE पॉसिबल है वो हमारा कौन सा CIRCLE पॉसिबल है जो origin से भी पास कर रहा हो, सेंटर हमारा जीरो कॉमा वाई हो और इसको टच भी कर रहा हो, तो वो हमारा कुछ ऐसा CIRCLE पॉसिबल है। एक छोटा सा CIRCLE अपन ड्रॉ करें तो ये CIRCLE पॉसिबल है बेसिकली, जिसका सेंटर हमारा क्या है, सो ये जो सेंटर है वो हमारा जीरो कॉमा वाई है, ठीक है। सो सेंटर हमारा जीरो कॉमा वाई आ गया, origin से पास भी कर रहा है। अब यहाँ पे अपन देखें तो इन दोनों सेंटर को अगर मैच करवाएं, सो ये सेंटर हमने यहाँ पे क्या किया, मैच करवा दिया। तो अब ये जो हमारा यहाँ पे, अ, यहाँ पे जो हमारा टर्म बचा वो हमारा क्या बचा, सो यहाँ से अपन देख सकते हैं, अगर इसका जो यहाँ पे अपन देख सकते हैं इसका जो radius होगा वो वाई होगा। यहाँ से अपन देख सकते हैं ये जो radius है वो वाई है, तो बेसिकली अपन बोल सकते हैं यहाँ से कि ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, अपन देख सकते हैं यहाँ पे, सो ये डिस्टेंस अपन बात कर रहे हैं दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस, ठीक है। सो अपन किसका डिस्टेंस बात कर रहे हैं यहाँ पे, सो अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं ये डिस्टेंस का, ठीक है। सो ये डिस्टेंस यानी कि दोनों के सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, इसका radius y यूनिट है और इसका वन यूनिट है radius, तो ये हो जाएगा वन प्लस वाई के इक्वल, ओके। और डिस्टेंस फार्मूला से हमें दो पॉइंट अगर गिवन है तो उसका डिस्टेंस क्या होता है, so x two minus x one का होल स्क्वायर, ठीक है, plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे डिस्टेंस जो है वन का वन प्लस वाई हमें पहले से मालूम है, और ये जो हमारा है वो क्या है, स्क्वायर रूट, यहाँ पे एक्स टू और एक्स वन क्या है, तो इसका कोऑर्डिनेट सेंटर का दोनों का, सो यहाँ पे जीरो वाई है और वन वन है, तो अपन लिख सकते हैं zero minus one, zero minus one का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, ओके। सो यहाँ से क्या बन गया ये हमारा, सो स्क्वायर बोथ साइड अगर कर दें तो ये बन जाएगा वन प्लस वाई का whole square, this is equal to अपन यहाँ पे लिख सकते हैं वन plus y minus one का होल स्क्वायर क्या बन जाएगा? सो वाई का square plus one minus two y. और यहाँ पे इसका अपन स्क्वायर तोड़ेंगे तो ये वन प्लस वाई का स्क्वायर प्लस टू वाई है और ये वन प्लस यहाँ पे वाई का square plus one minus two y है। सो अपन यहाँ से कैंसिल करें तो ये वाई का स्क्वायर से वाई का स्क्वायर कैंसिल, वन से वन कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं? सो फोर टाइम्स वाई जो है वन के इक्वल होगा, यानी कि वाई का वैल्यू यहाँ से क्या आ गया? सो वन अपॉन फोर आ गया। सो जो सेंटर है वो हमारा क्या है? वन बाई फोर है। वही सेंटर जो है, सेंटर का जो वाई कोऑर्डिनेट है वन बाई फोर है और radius भी वाई है। So radius one by four आ गया। So option two correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।